Diogenes एक प्राचीन यूनानी दार्शनिक और सिनिसिज्म के संस्थापकों में से एक थे। यह विचारधारा प्रकृति के साथ सद्भावनापूर्ण जीवन जीने पर जोर देती थी। उन्होंने सामाजिक रूढ़ियों को खारिज कर दिया और एक सरल तपस्वी जीवन शैली जी। Diogenes को उनके दार्शनिक स्टंट और मजाकिया कथनों के लिए जाना जाता है, जैसे कि एक ईमानदार व्यक्ति की तलाश में दिन के उजाले में लालटेन लेकर चलना। उनके जीवन और शिक्षाओं ने पश्चिमी दर्शन पर एक स्थायी प्रभाव छोड़ा है। आइए सुनते हैं Diogenes के कुछ अनमोल विचार। उस व्यक्ति के पास सब कुछ होता है जो कम से कम वस्तुओं में खुश रहता है। सभी जानवरों में मनुष्य सबसे समझदार भी है और सबसे मूर्ख भी। जब छात्र कुछ बदतमीजी करते हैं तो शिक्षक को उन्हें डांटना जरूरी होता है। गरीबी क्या होती है यह आप खुद को ही सिखा सकते हैं। कोई किसी को दर्द नहीं पहुंचा सकता, सिर्फ आप खुद को ही दर्द पहुंचाते हैं। अच्छे व्यक्ति की पहचान केवल एक अच्छा व्यक्ति ही कर सकता है। कोई किसी को धोखा नहीं देता, बस जो उम्मीद लगी होती है वो धोखा देती है। गुलाम होने की कला अपने मालिक पर शासन करना है। कोई व्यक्ति मूर्ख नहीं होता है, फर्क सिर्फ इतना है कि दो लोगों के सोचने का तरीका थोड़ा अलग हो सकता है। अमीर आदमी के घर में थूकने के लिए उसके चेहरे के अलावा कोई जगह नहीं होती है। हर राज्य की नींव उसके युवाओं की शिक्षा है। बुद्धिमान लोगों को खोजने के लिए खुद का बुद्धिमान होना भी जरूरी है। कम बोलने वालों से दूर रहना चाहिए, क्योंकि यह जुबान से नहीं बल्कि दिमाग से बात करते हैं। कुत्ते और फिलोसोफर सबसे अच्छा काम करते हैं, लेकिन उन्हें सबसे कम सम्मान मिलता है।
हमारे पास एक जीभ और दो कान है ताकि हम कम बोले और ज्यादा सुने। एक बुद्धिमान व्यक्ति और एक मूर्ख के बीच में केवल एक उंगली का अंतर होता है। मुझे दौलत की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं पहले से बहुत ज़्यादा अमीर हूँ। दुनिया के महान व्यक्ति के बहुमूल्य विचार सुनने के बाद आप बेहतर महसूस करेंगे और ऐसा जीवन जीने के लिए प्रेरित होंगे जो आपके लिए प्रामाणिक हो। धन्यवाद।